पारफ समपत्यों को कुर्किया जाना था, कल कुछ कारवाई हुई थी आज क्या कारवाई हो रही है और इसमें कब तक कूरी कारवाई कर ली जाएगे सर्भी पारफ समपत्यों कुर्करने की माफियाओं के बिरुद जो एक सघन अभियान चला है अपराद मुक्त प्रदेश बनाने के लिए और खास तोर से यहां पर माफियाओं का दमन करने की जो हमारे मुहीम है उसके क्रम में प्रापर्टियों की कुर्की की जा रही है कल जो है इनकी प्रापर्टी को किया गया है सीज किया गया है आज भी प्रापर्टी की सीजर की कारवाई चल रही है तीन प्रापर्टी आज भी सीज हुई है और हो रही है आगे भी इस पर जो बारह प्रापर्टी चिनित की गई है जल्दी से जल्दी तुरंत इनके सीजर का प्रियास किया जा रहा है और हम लोग जल्दी से जल्दी इसको सीज़र कर लेंगे। सारी प्रापर्टियों को सीज़र करते हुए, उनके उपर एक्षन लेते हुए, एक मैसेज दिया जा रहा है कि इस तरह से आप अपराज करके अवेद प्रापर्टियों को बना करके गलत कारें नहीं कर सकते हैं, इसी के क्रम में जो प्रापर्टी जिसका आप लिख कर रहे है उसके उपर भी जो कोल्ड इस्टोरेज है, उसके उपर भी कारवाई की जा रही है, उसमें जो भी कुछ आलू थे, उनको भी निकाल करके उसके उपर कारवाई की जा रही है, अलेडियों प्रापर्टि कूर थे